दोस्तो प्राणायाम करने पर, ध्यान करने पर, मेडिटेशन करने पर, आज मैं आपको एक ऐसी चीज बताऊँगा, कि अगर आप उस टेक्निक को फॉलो करते हैं, तो इसके 100% चांस है, कि जिस चीज के लिए आप उस आसन का अभ्यास कर रहे हैं, जिस यूग का अभ्यास कर रहे हैं, जो प्राणायाम कर रहे हैं, उसमें आपको 100% पाइदे मिलेंगे ही मिलेंगे, जैसे कि इस टेक्निक को समझते हैं शीर सासन के अभ्यास से, यानि कि आपको पता है कि शीर सासन के बहुत सारे फाइदे होती हैं, जैसे कि शीर सासन का अभ्यास करने से बाल जढ़ बन्द होती हैं, बालों की कॉलिटी बढ़ती है, समय से पहले सफेद हुए बाल दुबारा से काले होती है, शीर सासन कंभ्यास करने से हमारी पाचन शक्ती बढ़ती है, शीर सासन कंभ्यास करने से धातुरूग खत्म होती है, शीर सासन कंभ्यास करने से हमारे आखों की रोश जैसे कि अगर व्यक्ति शीर सासन का अभ्याज करता है बालू के लिए तो अगर व्यक्ति विशेश करके ध्यान के साथ यानि कि अगर व्यक्ति शीर सासन कर रहा है तो अगर व्यक्ति शीर सासन करने के साथ यह ध्यान करता है कि जो खून है वह उसके माथे की ओर वह खोपड और जा रहा है हमारी बालो की जड़ों पर खूंन का सर्कुलेशन हो रहा है और जब तक वह instagram करता है तक वह यह ही ध्यान करता है तो विशेश करके उसको शीर सासन की मान्ध्यम से बालो की समस्या से रहत मिले गी हाला कि इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि इससे आपका हाजम अच्छा नहीं होगा आपकी धातू रोक की समस्या खत्म नहीं होगी इससे आपकी कबजी की समस्या खत्म नहीं होगी ये पूरे फाइड़े आपको मिलेंगे लेकिन विशेश करके आपको बाल जड़ने की समस्या में विशेश फाइदा मिलेगा अगर आप शीर सासन का उभ्यास करते हैं धातू रोक की समस्या को खत्म करने के लिए तो आपका ध्यान होना चाहिए कि शीर सासन करने के साथ साथ आपकी धातू रोक की समस्या खत्म हो रही है आपका ध्यान होना चाहिए आपकी अंड़कोश पर यानि की अंड़कोश ये जो वीरी की शक्ती है जो वीरी की उर्जा है वहे उपर की उर्जा रही है अगर व्यक्ति इसका ध्यान करते करते शीर सासन का अभ्याज करता है तो इससे वीरी की उधर्व गती होती है इसी तरह से गर्वेक्ति त्रमन प्राणायाम का अभ्यास करता है और यह ध्यान करता है कि जो वीरी की उर्जा है वहे उपर की उर्जा रही है तो इससे विशेश करके त्रमन प्राणायाम में उसकी वीर की उधर्व गती हो जाती है तो दूस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो की संकल्पना समझ में आई होगी आपने वीडियो यहां तक देखी आपका बहुत बहुत आभार धन्यवाद